नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। आईए, आईए, बैचिए। आप लोगों की शिकायर पर मैंने लंकेशवर के खिलाफ एक इंक्वाइरी कमिशन बिठाई थी। उनके रिपोर्ट की मताबिक लंकेशवर अपनी जेल में कोई गयर कानूनी काम नहीं कर रहा है। यह रही वो रिपोर्ट, पढ़ लीजे से। सर, मैं जानता हूँ, इसमें वही लिखा है जो इंक्वाइरी कमिशन ने सुना होगा। लेकिन जो मैंने देखा है, दरसल वही सचे सर। सर, मेरी बात का यकीन मानिये। लंकेशवर ने उस जेल में अपनी नाजाएस ताकत की जबरदस ठाग जमा कर रखी है। अजगर जैसे खतरनाग मुझरिम जिसको फांसी के सजा सुनाए गई है। लंकेशवर उने जेल से बाहर भेजकर बड़े-बड़े जर्म करवाता है। और यह सब कुछ मालूम होने के बाद भी लंकेशवर के खलाफ कोई कुछ नहीं बोलता। और इसलिए इंक्वाइरी कमिशन को वहां से सही इंफरमेशन मिलना मुश्किल है, सर। सर, एसीपी अगनी होत्री हमारे डेपार्टमेंट के जिम्यदार आफिसर है। और मुझे इन पर पूरा विश्वास है। यह रिपोर्ट बेबुनियाद हो सकती है, सर। लेकिन इनका यकीन कभी बेबुनियाद नहीं हो सकता। सर, पुलिस कमिशनर की हैसियत से, मैं इदावे के साथ कह सकता हूँ, अगर सत्य परकाश का कातिल हमारे हाथ लग जाए, तो लंकेश्वर की असलियत को सामने लाने में हमें जरा भी वक्त नहीं लगेगा। अगर ऐसा है, तो आप लोगों को मेरी तरों से पूरी आजादी है। जैसे भी हो सकें, आप इस केस को सुझाईए। जो करेंगे, सोच समझ कर कीजिएगा। सर, क्यों न हम किसी दूसरे जोन के पुलीस आफिसर को यहां बोलाएं। जाहिर है यहां उसे कोई नहीं पैचानेगा। हम उसे कैदी बनाकर लंकेशवर की जेल में भेज देते हैं। वो हमें वहां की सारी इंफरमेशन देगा। सर, मौका मिलते ही हम उसे रंगे हाथों के रफतार कर लेंगे। मैं आपकी बातों से सहमत नहीं हूँ। मिस्टर अगनी होतरी की बातों से यह पता चलता है कि लंकेशवर की जेल में जाना हमारे अफसर के लिए मौत के मुँ में जाने के बराबर होगा। सर, दरसल इस काम के लिए हमें एक ऐसा बहादर अफसर चाहिए जो सर पर कफन बांग कर और चान हथेली पर लेकर निकलता हूँ। मैं ऐसे ही काफसर को जानता हूँ। काम कितना ही मुश्किल हो खातरनाग क्यों न हो। वो हर चैलेंज को एकसप्ट करता है। डलाउजी का रहने वाला है। नाम है आरजुन सिंग। इस काम के लिए आपने सही आद्मी चुना है सेर। आप जानते हैं उसे। यस सेर। मैं उसे अच्छी तरह से जानता हूँ। पुलीस अकडेमी में उसकी ट्रेनिंग मेरे अंडर में हुई थी। उसके लगन और बहादुरे से मैं काफी इंप्रेस हुआ था। मेरा पेवरिट स्टूडेंट था सर। इस काम के लिए अरजुन सिंग। बिलकुल पर्फेक्ट है सर। फिर देर किस बात की। येकनी जल्दी हो सके बलाई उसे। इस चैनी जल्दी होती है। ये क्या तमाशा है। तमाशा से जएधा आप लोगों को रेस्ट की ज़रूरत है। आप पर लड़की आप पर जान देरिया और आपको पर्वाई नहीं है। अगर इनको पर्वा होती नो तो मेरे गले में रसी नहीं होती। वर्माला होती ही वर्माला खलो मुविट कमान रुक जाओ अरे समझाओ इसको जो ब्यूटी को छोड़के ब्यूटी के पीछे भगता है मैं यहीं चाती हूँ कि आज तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो हमारी सगाई की तारी शादी की तारी हमारी हनीवंन की जगह यह सब बताना होगा आज और अब ही देगो खाजल, सीजी तरह नीचे आजाओ मेरी शर्पे मान लो, दो मेरी चाथी हूँ वरना मैं उपर जा रही हूँ आप लोग अपना वक्त मत बरवाद कीजिये, चलिये, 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 चलिये अले रुच्चा भाईयो, अर्चुर, मैं तीन तक इनूगी एक… एक! एक… टीनर्स, यहों जिसे यदिदध़ उपरेशनी है करके तो याख ँौजा ढूँ दूँ उल – अप एक्पलनल् डूप ता पूछला आप लेह ना शर्फのा बिभराद का यसका घुट आइ बंड़ tricks तो नाल पैगा, एक्लिये, ती आप अगर हाँ बोलतेता तो इसका क्या चाता ऐसे आदमी के लिए उस बेचारी ने बेकार में अपनी जान दे दी आरे छोड़े यार यह सब पुलिस वाले होते ही ऐसे हैं अपरो आरे भी सकतरा अक परने ने ख में ने में आ quartz अना आरू! अर्च्छ? पर्च्छ? अर्च्छ? काजर, मैं आखरी बार कह रहा हूं तुमसे, मुझे इस तरह का मजाक बिल्कुल पसंद नहीं, ओके? अगर मैं हकीकत में अपनी जान दे देती तो? तो क्या? सभी को तो एक दिन मरना है यानि के, अगर मैं तुम्हारे प्यार में जान दे देती, तो तुम्हे बिल्कुल दुख नहीं होता लोगोंने सची कहा है क्या सच कहा है? छोड़ो, जाने दो, तुम्हे दुख होगा किस बात का? यही के लोग कहते हैं के जो पहलवान होते हैं, वो जाने दो, छोड़ो जाने दो, छोड़ो जा हुआ पहलवानों को? वो पहलवान होते हैं, वो प्यार में थोड़ा प्यार में थोड़ा? यही कि जब पहलवान रोग होते हैं वो प्यार में थाला कम होते हैं तो यह पड़ाई हो रही है आपकी अर्तो मर्जुन यह ड्यूटी कर रहे हो तुम तब वो काजल ने कहा था कि उसे कॉलिज से आस्टेल छोड़ दे इस नहीं सर तुम कहा जा रहा है तुम मेरे साथ चलो अंकर बहुत गुस्यमे थे बहुत अब क्या होगा क्या होगा मारा जाएगा अर्जुन अरे कुसूर भी तो वैसा है अपने सीनियर्ज की बेटी को लेके गुमनी जाता है अंड्यूटी वर्दी पेन कर अंसेंस लेकिन कुसूर सर्फ और स्काई थोड़ी ना था कुसूर मेरा भी तो था मैं डैडी को संझाओंगी शायद तुमारी बात तुमारे डैडी मान जाएंगे लेकिन दिमोशन इस कनफर्म दिमोशन इस कनफर्म दिमोशन नहीं नहीं मैं ऐसा नहीं होने दूगी मैं डैडी से बात करूंगी उन्हें समझाओंगी अर अब तो हो चुका होगा गया बेचारा अर्जून गया गया सर मुझे खुशी है कि आपने मुझे इस मिशन के लिए चुनाए मिशन की कामियावी के लिए मैं अपनी चान लगा दूँगा सर मैं जानता हूँ तुम चलने के तैयारी करो येस सर मैं तुम्हरे डैडी से मिलना चाहूंगा क्यों निहीं सर लेकिन क्यूं सरıyorsun मैंने नहीं मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि मेरी बेटी उनके घर डोली में बैठकर आएगी या पुलिस जीप में मज़े खुशी है कि मैंने इस मिशन के लिए एक काबिल आफिसर को चुना है और मेरी बेटी ने भी अपने जीवन साथी के लिए एक अच्छे इनसान को चुना है मैं तुम्हारे डैडी से शादी के बात पक्की करना चाहता हूं डैडी से शादी सा डैडी का आजल से तुम्हारी शादी पक्की करने के लिए तुम्हारे डैड़ी से बात करना चाहता हूँ किसका प्रेम पत्र पड़ा जा रहा है खान प्रेम पत्र नहीं दोस्त यह ट्रांसफर पत्र है मेरा ट्रांसफर हो रहा है दूसरे शहर निराश क्यों हो रहा हूँ यह ट्रांसफर दोस्तों को अलग कर सकता है लेकिन हमारी दोस्ती कम नहीं कर सकता तुम जब भी दिल से याद करोगे खान आदेल सलाम चैजय जान अरे आओ खान भेटे बहुत साही वक्त पर आए क्या साही वक्त पर आए पिताजी खान में यह तो हमें छोड़ कर जा रहे हैं क्यों कहां जा रहे हैं ट्रांसफर करवा लिया अपना दूसरे शहर में क्यों बहीं क्या सुद्राओं मैं चैजय जान ट्रांसफर करवाया नहीं ट्रांसफर हो गया अब अल्ला ने जहां का दाना पानी खिसमत में लिखाया आदमी वहीं जाएगा ना बहुत लजीज है अच्छे है अरे अच्छे क्यों नहीं होंगे बहुने बनाए हैं अन आच्छे कि बहुने शुक्ते और अच्छे कि अखिश्यों काजल वहि, सोка हमारी चेंता की। expensive हमारी खाराई हमारी से वा की। पतापवाची आप द्लाते नहीं है काजल को सब जानता हूँ मैं खाना अच्छा बनाती है जो बहुत बड़ी आखिलाई इसे और डेको ने अज़ अच्छा ना उच्छी बनाई काजल आज मैं बहुत खुश हूँ बहुत खुश तुम्हारे कदम भर में क्या पड़े कर में रोनक आ गई और सुबाद अंजु को मुस्कुराते हुए देखा और फिर पिता जबी बहुत खुश है मैं भी बहुत खुश हूँ बहुत अच्छा लगा हुए काफी देर हो गई चलो मैं तुम्हें होस्टेल छोड़ाता हूँ मैं सोचने मैं यही रुख जाओ वैसे भी तुम्हारी बात तो दैडी से होई गई है बात तो हो गई लेकिन होस्टेल जाओगी तब दोली में बट क कुछ दिनों के लिए मुँबाई जा रहा हूँ लटका इबारात लएक रहा हूँगा प्रोमस्ट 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 वैसे प्रोमस्ट बटका हुआवा है रहा हूँगा ट Means